शाहीन हमारे साथ हैं तमिलनाडु से कॉलर फ़ोन लाइन पर। शाहीन जी बताएं, आपको अगर कोई दिक्कत है, जो परेशानी है, आप हकीम साहब से बात करना चाहती हैं तो आप बात कर सकती हैं।
जी ठीक है, तो शुक्रिया।
जी
जी सलाम अलैकुम, फरमाइए फरमाइए।
वालेकुम। जी मैं ये थायराइड के बारे में बात करना चाहती हूँ।
जी
जी बताएं।
और पैरों में दर्द होता है और सर एकदम गर्म हो जाता है, ये थायराइड के वजह से हो जाता है क्या? शोल्डर में दर्द होता है एक किस्म का, शोल्डर से नीचे तक,
हम्म ठीक।
कोहनी से ऊपर ऐसा दर्द होता है हाथ में, तो क्यों होता है?
अच्छा देखिए, थायराइड का अभी आप अगर देख रहे थे प्रोग्राम तो अभी मैं बता रहा था कि थायराइड का मुकम्मल इलाज मौजूद है, बशर्ते आप लगातार दवा लें, वो भी जो डॉक्टर की तरफ से दी गई है और वो भी जो नुस्खा मैं बताता हूँ। और थायराइड के लिए एक नुस्खा जो इंतहाई कामयाब है और आप लीजिए, डेढ़ सौ ग्राम मोरिंगा का गोंद और तीन सौ ग्राम धनिया, डेढ़ सौ ग्राम आंवला सूखा हुआ मिलता है और डेढ़ सौ ग्राम मेथी, इन सबको पाउडर बना लें और एक चम्मच सुबह एक चम्मच शाम निहार मुंह और रात को सोते वक्त खाएं। गर्म पानी लें तो बहुत बेहतर है और वो गोली भी ज़रूर खाएं जो डॉक्टर ने आपको दी है और आप देखेंगे हर महीने आपका थायराइड कंट्रोल में आता जाएगा और एक दिन आपका डॉक्टर आपसे कहेगा कि थायराइड की गोली की अब ज़रूरत नहीं है और आप चंद माह में थायराइड से निजात पा सकते हैं। और ये जो शोल्डर और दूसरी जगहों पर दर्द है, और हो सकता है कि इसी की वजह से हो तो ये अपना आप ठीक हो जाएगा, नहीं तो आपको दूसरा नुस्खा भी मैं बता दूंगा आइंदा जब आप फ़ोन करेंगे और आपका मुकम्मल फ़ायदा होना मुमकिन है।
तो बिल्कुल हकीम साहब, जैसे कि आपने बताया कि थायराइड अगर होता है तो आप ये नुस्खा अपनाएं, इन चीज़ों को आप इस्तेमाल करें, इससे निजात आपको मिल जाएगी। लेकिन देखा गया है कि थायराइड ज़्यादातर ख़वातीन में ये परेशानी ज़्यादातर नज़र आ रही है। इस परेशानी से, इस बीमारी से बचने के लिए शुरुआत में ही अगर आप कोई नुस्खा हमारे नाज़रीन को बताना चाहें।
और देखिए, जो ख़वातीन ये चाहें कि उनको और उनके बच्चों को या उनके जो परिवार में सब लोग हैं थायराइड ना हो
जी,
तो एक काम करें कि घर में खाना बनाना और घर का खाना खिलाना शुरू से बच्चों में आदत डालें और उसमें कसरत से यानी बहुत तादाद में, अच्छी तादाद में धनिया, जो सूखा हुआ धनिया है वो इस्तेमाल करें।
जी,
तो ऐसे परिवार जो घर का बना हुआ खाना खाते हैं और जिसमें कसरत से धनिया इस्तेमाल होता है उनको थायराइड हो ही नहीं सकता।
जी।
जो लोग ये चाहते हैं कि उनको डायबिटीज़ ना हो तो उनको चाहिए कि घर में जो दालचीनी है, दालचीनी कसरत से इस्तेमाल करें तो उनको डायबिटीज़ हो ही नहीं सकती। जो लोग ये चाहते हैं कि उनको खून में कोलेस्ट्रॉल यानी चर्बी ज़्यादा ना हो, उन्हें चाहिए कि बहुत कसरत से अदरक, लहसुन और ज़ीरा इस्तेमाल करें तो उस घर में जहाँ ये कसरत से इस्तेमाल होते हैं वहाँ पर कोलेस्ट्रॉल का मर्ज़ भी या ओबेसिटी का मर्ज़ भी नहीं हो सकता, ऐसा मेरा तजुर्बा है।
जी। तो अगर आपकी भी कोई परेशानी है, आप भी हकीम साहब से बात करना चाहते हैं तो हमारे नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, कॉल कीजिए, हकीम साहब से बात आप कर सकते हैं। और किसी वजह से अगर आपकी कॉल नहीं मिल पाती है, लाइन बिजी क्योंकि बहुत ज़्यादा रहती है, तमाम कॉलर्स हमें कॉल करते हैं, इस वजह से बहुत सारे कॉलर्स छूट भी जाते हैं इस दौरान। ऐसे में आप मायूस ना हो, आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पर जाकर भी अपनी परेशानी वहाँ बता सकते हैं और हकीम साहब से फिर बात कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ सोशल मीडिया के ज़रिए भी आप हकीम साहब से जुड़ सकते हैं, उनके जो नुस्खे हैं उन्हें जान सकते हैं। फेसबुक पर आप जाकर उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, पेज को लाइक करें, इसके साथ ही जो नुस्खे वहाँ लिखे हुए हैं उन्हें आप देख सकते हैं।